हेलो एवरीवन, मैं हूं Aruna and welcome back to my channel Aruna's hairstyle. अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon ताकि मेरे आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं एंड गर्मियों में जो सबसे ज़्यादा परेशान करता है वो है पसीना। पसीना आना बहुत ही नॉर्मल है। पसीने के ज़रिए हमारे बॉडी से टॉक्सिन बाहर निकलते हैं एंड स्किन के जो बंद पोर्स है वो खुल जाते हैं। लेकिन पसीना हमारे स्कैल्प एंड हेयर के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। पसीने में सोडियम होता है जिससे कि हमारे बाल रफ़ एंड ड्राई होने लगते हैं एंड हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है। पसीने से स्कैल्प बहुत ज़्यादा ईची हो जाती है। पसीने से स्कैल्प पर दाने निकल आते हैं एंड स्कैल्प बहुत ज़्यादा चिपचिपी हो जाती है एंड हेयर भी बहुत ज़्यादा चिपचिपे एंड ऑयली हो जाते हैं। पसीने को आना हम पूरी तरह से बंद नहीं कर सकते हैं, पसीने को रोक नहीं सकते हैं क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोसेस है। तो इस वीडियो में मैं आपसे कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूंगी जिससे कि आप पसीने को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। इन टिप्स को आप कंटिन्यू में फॉलो करें ताकि आपको अच्छे रिजल्ट मिल सके। सबसे पहले आप अपने आप को हाइड्रेट रखें, खूब सारा पानी पिए। जितना आप अपने आप को हाइड्रेट रखेंगे उतना पसीना कम आएगा, इसलिए खूब सारा पानी पिए। गर्मियों में स्वेट कंट्रोल के लिए सबसे बेस्ट है apple cider vinegar. Apple apple cider vinegar scalp के पीएच लेवल को बनाए रखता है जिससे कि ऑटोमेटिकली स्वेट कंट्रोल में आ जाता है। एप्पल साइडर विनेगर को कैसे लगाना है? और सबसे पहले लेना है एक ग्लास पानी, उसके अंदर डालना है एक बड़ा चम्मच एप्पल साइडर विनेगर। अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद में स्प्रे बॉटल की हेल्प से अपने स्कैल्प पे लगाना है, अच्छे से मसाज करनी है, उसे आधे घंटा रहने दे। उसके बाद में हेयर वॉश कर ले। अगर आपके पास एप्पल साइडर विनेगर नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं, आप गुलाब जल भी यूज़ कर सकते हैं। गुलाब जल भी स्कैल्प के पीएच लेवल को बहुत अच्छे से मेंटेन करता है। और गुलाब जल को एक और तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आपने अपने बालों को रेगुलर वॉश जैसे करते हैं वैसे वैसे किया, अच्छे से शैम्पू किया, उसके बाद में साफ़ पानी से क्लीन किया। उसके बाद में आपको लेना है एक मग में पानी और उसमें डालना है दो से तीन बड़े चम्मच गुलाब जल, अच्छे से मिक्स करना है और अपने बालों पे अप्लाई करना है। इससे क्या होगा कि एक तो आपके स्कैल्प का पीएच लेवल मेंटेन रहेगा और स्वेट कंट्रोल रहेगा और आपके बालों से अच्छी सी स्मेल आएगी एंड आप पूरा दिन फ्रेश फील करोगे। तीसरा है हेयर ऑयलिंग। काफ़ी गर्ल्स गर्मियों में हेयर ऑयलिंग करना अवॉइड करती है, बट बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है। हेयर ऑयलिंग इज़ मस्ट, आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है हेयर ऑयलिंग। हेयर ऑयलिंग से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है। पसीने की वजह से बालों में डैंड्रफ हो सकता है, इसलिए आप जब भी अपने हेयर वॉश करें उससे आधे घंटे पहले अपने बालों पे, अपने स्कैल्प पर और नींबू लगाएं, उसके बाद हेयर वॉश करें।
आप हेयर वॉश जो है दो से तीन दिन के गैप से करें और रेगुलर हेयर वॉश बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि रेगुलर हेयर वॉश करने से क्या होगा कि आपके स्कैल्प का जो नेचुरल ऑयल है वो ख़त्म हो जाएगा, जिससे कि आपके स्कैल्प है जो ड्राई होने लगेगी और उससे हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। सो डेली हेयर वॉश बिल्कुल भी नहीं करना है, दो से तीन दिन के गैप से ही हेयर वॉश करें। हेयर मास्क आपको सप्ताह में एक बार एक बार तो आपको हेयर मास्क लगाना ही है आप, ताकि आपकी स्कैल्प अच्छी ठंडी रहे, कूल रहे। आप कोई भी हेयर मास्क लगा सकते हो, फ्लैक्सीड का, मेथी दाना का, चावल का। यहाँ पर मैं दही, बेसन एंड हनी का लगा रही हूँ। मैंने यहाँ पे एक कटोरी दही लिया है, उसमें दो चम्मच बेसन मिक्स किया और एक टीस्पून हनी अच्छे से मिक्स किया एंड अपने बालों पे, स्कैल्प पे लगा दिया। इसे सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट तक ही रखना है, उसके बाद में माइल्ड शैम्पू से वॉश कर ले। तो अगर आप अपने आप को हाइड्रेट रखोगे एंड स्कैल्प को हेल्दी रखोगे तो स्वेट ऑटोमेटिकली कंट्रोल में आ जाएगा। सो, तो आप इन टिप्स को फॉलो करें ताकि आप गर्मियों में अपने बालों को स्वेट से बचा सके, अपने बालों को और स्कैल्प को हेल्दी रख सके। सो एंड ये सारे टिप्स हंड्रेड परसेंट वर्क करेंगे। आप इसे तीन से चार बार कंटिन्यू रखें ताकि आपको अच्छे रिजल्ट मिल सके जल्द। I hope कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे एंड आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे। एंड अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।